नवश्कार मैं हूँ अजय आदव और आप देख रहे हैं Next9News वेल दोस्तों आज का ये बेहत खास प्रोग्राम Star Life में आप सभी के बीच लेकर हाजिरूं इस खास प्रोग्राम Star Life में जहां एक Star की Life के बारे में मैं आप सभी को बताता हूं तो मैं आपको मैं रूबर गराता हूं Star से जुड़ी तमाम कुछ ऐसी खबरों के बारे में जो कि इन दिनों Bollywood गलियारों में च्छाई रहती हैं जी हां आज हम बात करेंगे खान परिवार का जोब हिस्सा नहीं है लेकिन Bollywood की काफी खुबसूरत और साथ ही बोल्ड अभिनेत्रियों में से एक गिनी जाती है मलाइका रोडा आज हम इनी से जुड़ी कुछ बेहत खास खबरे आपके लेकर आए हैं इस खास प्रोग्राम स्टार लाइफ में जहां हम सिर्फ और सिर्फ मलाइका रोडा के बारे में आज बात करेंगे कि कैसे मलाइका की दूसरी शादी से जुड़ी भी तमाम अपडेट सामने आ रही है और ये दूसरी शादी और किसी से नहीं बलकि किस से होने वाली है वो आप रिपोर्ट में जानेंगे क्योंकि आप ये भी जानेंगे कि कैसे मलाइका अपनी होटनेस को लेकर भी अपने वर्काउट को रेकर भी और अपने जिन जाने को रेकर भी लगातार ही खबरों में रही हैं लगातार ही उनसे जुड़ी तमाम वीडियोस कह लीजे या फिर अपडेट्स कह लीजे जो वाइरल होती रहती हैं आपका विना वक्त कवाई शुबात करते हैं आज के इस खास प्रोग्राम की जहां आज आप जानने वाले हैं कि कैसे खान परिवार का हिस्सा तो नहीं है अब भी मलाइका लेकिन किस तरीके से आज भी खान परिवार के साथ वो नजर आती है और कैसे मलाइका से जुड़ी खबरे वार रही हैं मलाइका अरुडा को लेकर जी हां मलाइका अरुडा फिल्म इंडॉस्ट्री का भले ही जादा जोना पहचाना नाम ना हो लेकिन मलाइका ने जो भी आइटम नंबर्स किये हैं उन आइटम नंबर्स में मलाइका को खूब पसंद किया गया है स्पेशली दबंग खान के साथ यानि कि सल्मान खान के साथ जहाँ उन्होंने आइटम नंबर्स किये हैं तो वह इन आइटम नंबर्स को खूब पसंद किया है भले आप बात कर लीजे मुन्नी बदनाम की या फिर बात कर लीजे पांडे जी सीटी की दोनों ही गाने जो कि दबंग वन और दबंग टू में थे काफी पसंद किये गए दर्शक वे द्वारा लेकिन फैंस के लिए एक बुरी खबर ये भी आई थी कि दबंग के तीसरे पार्ट में नहीं नज़र आने वाली हैं मलाइका रोडा इससे हटकर आज हम आप सभी से बात करने वाले हैं कि कैसे दुबारा से मलाइका की फिर से दूसरी शादी की चर्चाएं जोरो पर होने लगी हैं मलाइका रोडा फिल्म इंडस्ट्री का जहां दूरियां बनाई हुई है उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री से जहां कई लंबे टाइम से वो किसी आइटम नंबर में भी नजर नहीं आई है मलाइका के फिल्मों में ना आने को लेकर तो कई सारे सवाल उठ रहे हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल सामने आया मलाइका की परसनल जिंदकी से जोकि उनकी शादी को लेकर था जैहां मलाइका अरोडा की दूसरी शादी अब ये खबरे कैसे वारल हुई, किसके साथ वारल हुई, बताते हैं आपको अपनी इस खास रिपोर्ट के जरीए जनकारी से चलें आप सभी को, कि जिस तरीके से लगातार ही खान परिवार से अलब होकर स्पॉट की गईी मलाईका कई जगा پर तुमई जादा तर खान परिवार के साथ ही मलाईका को देखा गया खान परिवार से हट कर अगर बात की जाए तो आज भी मलाइका और अरबास को कई खास मौकों पर और साथ ही बिना किसे खास मौके पर भी साथ में देखा गया जहां कई खास मौकों पर दोनों साथ में नज़र आए तो होई अपने बेटे जहां अपने बेटे को लेकर मलाइका खबरों में रहती हैं तो हुई अपने बेटे और साथ ही एक्स पती अरबास के साथ हाली में फिर से देखा गया था मलाइका रड़ा को जहां से उनकी शादी की खबरे फिर से होने लगी दराजल ये कहा गया कि जिस तरीके से खबरे ऐसी वारल रहीं कि जैसे ही मलाइका और अरबास फिर से साथ में दिख रहे हैं तो हुई दोनों जल्दी ही शादी के मंदन में बन सकते हैं फिर से ये खबरे वारल होने लगी थी तो हुई मलाइका की अगर ऐसी खबर पर सच माना जाए तो दूसरी शादी किसी और से नहीं बलकि उनके ही एक्सपती अरबास से होई जियां ऐसी ही खबरे जहां लगातार वारल हो रही है तो हुई हम कोई पुष्टी नहीं कर रहे हैं इन खबरों की जो की दूनों के तलाग से काफे निराश थे तमाम वो बाते बंद होंगी जो की मलाइका के तलाग के दौरान हुई थी और फैंस को ये खुश्खबरी अब सच में मिलती है या फिर नहीं इस बात का भी इंतजार रहेगा लेकिन आप कोई जानकर दें कि जिस तरीके से साथ म फिर से स्पॉर्ट किया जा रहा है मलाइका अरवास को सही में दोनों से जुड़ी कई सारी अपडेट सामने आ रही हैं कई सारी खबरे सामने आ रही हैं हाला कि इन खबरों की पीछे शादी है या कुछ और ये तो आने वाले वक्त में ही पता लगेगा वेल दोस्तों ये बात रही मलाइका की दूसरी शादी की अरवास की शादी की और साथ ही कैसे खान परिवार के साथ अकसर ही स्पॉर्ट की जाती है मलाइका रुडा तो आपको ये भी बता दें कि मलाइका के इतला के कई सारी खबरें ऐसी आई थी जिसने फेंस पोस काफी ज़धा हैरत में जिन में से सबसे बड़ा रीजन हाली में ये भी सामने आया था कि सटे बाजी ही वो कारण था जिसके कारण बड़ा कारण सटे बाजी था जिसने मलाइका अरबास का तलाग कराया खबरे ऐसी वारल रहीं कि वसूली के लिए पैसो के लिए मलाइका को कौल आता था जिससे मलाइका तंग आ चुकी थी और उन्होंने फिर अलग होने का ही फैसला किया था और बास का जब बीते महीने सटे बाजी का मामना सामने आया था तब ये रिपोर्ट भी वारल होने काफी कोशिश की थी मलाइका और अरबास के तलाग को बचाने की जिहां एक लंच था जहां इस लंच में अरबास सल्मान और साथी खान परिवार के कुछ सदसे मौजूद थे तो महीं दूसरी तरफ मलाइका उनकी बहन अमरिता और साथ ही उनके पती स्पॉट हुए यानि कि अमरिता के पती हाँ पर पहुँचे थे उस लंच में जहां बाचित हुई सिर्फ और सिर्फ मलाइका और अरबास के तलाग ना होने दोने को लेकर जहां जल्मान ने काफी कोशिश की थी दोनों के तलाग को बचाने की तो वहीं खबरे ऐसी ही वारल रहीन लेकिन मलाइक ने फिर भी सोच ही लिया था कहीं ना कहीं कि वह अरबास से अलग ही होंगी और अंत में वैसा ही हुआ और अरबास से मलाइका तलाग ले चुकी हैं अलागी कई खास मों को पर खान परिवार के साथ जरूर देखा जाता है मलाइका को खेर इसके लावा अगर बात की जाए म मुलाइका की तो मुलाइका के घर खर्च को लेकर अग्सर यह ख़बरे आती रहती हैं तो आपको यह जानकरी देखे चलें कि मुलाइका के पास कई सारे ईसे शोज होते हैं, जिनकी वह जज्ज हैं कई सारे ऐसे रेम वॉक्स मलाइका करती है फैशन के साथ भी उजूड़ी रहती है जहां कई फैशन वॉक्स करती है वो फैशन शोस करती है तो एक खबरे ये भी रहे कि एक रियालिटी शो के महज एक रियालिटी शो के करोड़ो रुपए चार्ज करती है मलाइका रोडा और साथ ही अपने फैशन शोज के कारण भी वो सुर्ख्यों में रहती है आपको ये भी जानकारी जित चलें कि इसके लावा मलाइका अपनी फिटनेस पर खासा ध्यान देती है जहां मलाइका रोडा रेगुलर जिम जाती है जहां मलाइका के ट्रेनर ने भी इस बात से दंग रह गई थे कि मलाइका जितनी ज़्यादा मेहनत करती है क्योंकि 44 के बार की उमर में इतनी ज़्यादा मेहनत सच महीं काफी ज़्यादा हैरान कर देने वाली है है आलकि बीटे दिनों उनके उनके gym को लेकर काफी गाविशादा ट्रॉल किया गया था जहां उनके जिम पर लोगों इस ऐसे कमेंट के थे ऐसी ट्रॉलिंग की थी कि जिम पर ध्यान देते देते अपनी बोड़ी पर ध्यान देते देते अपनी शक्त पर ध्यान देना भूल गई मलाइका जिहां ऐसी जहां ट्रॉलिंग हुई थी तो मैं इन ट्रॉलिंग को हमेशा ही मलाइका इगनोर भी कर दिया है आपने आज ये भी जाना होगा कि कैसे मलाइका रोड़ा अपने वरकाउट से हटकर चर्चा का विशय तो रही हैं अपनी ही पर्सनल से लेकर प्रोफेशनल जिंदिक की तक जहां फिल्मी पर्दे से बले ही मलाइका रोड़ा दूरिया बना चुकी हों लेकिन आज भी सोशल म इंस्टाग्राम के जरी वो लगातार खबरों में रहती हैं और कैसे आए दिन उनसे जुड़ी कोई ना कोई अपडेट आती रहती है आपने इस खास प्रोग्राम में ये भी जाना होगा इसके लावा आपने ये भी जाना होगा कि कैसे लगातार ही दबंग खान के परिवार यानि कि सल्मान खान के परिवार से जुड़ी कुछ खबरे आज भी मलाइका को लेकर वाइरल हो रही होती हैं किस तरीके से फिर से ख़बरे आने लगी थी मलायका की दूसरी शाधी की लेकिनी दूसरी शाधी और किसी से नहीं बलकि आरबास खान से ही होनी थी आपने इस खास रिपोर्ट में ये भी जाना होगा वै दोसो आज का एखास प्रोग्राम था स्टार लाइफ जिसमें हमने बात की मलायका अरोडा की बारे में उनसे जुड़ी कुछ बेहथ खास ख़ज़ों के बारे में उनके work out उनके work front, उनकी personal life, उनकी professional life और تمام कुछ ऐसी चर्चाइं जो कि मलायका को लेकर होती ही रहती है हमें comment box के जरीए जरूर बताएं कि आज का ये program आपको कैसा लगा और कुछ सुधार अगर हमारे program में आपको कराने हों तो वो भी आप suggestion हमें comment box के जरीए जरूर दे सकते हैं क्योंकि आप जर्शकों को खास ध्यान में रखते हैं हम ये program करते हैं तो होई ये था हमारा आज का special program में ऐसी ही तमाम updates के लिए stay tuned to our channel next 9 news और हमारे चनल को subscribe कराना भूलें